आपने कुत्तों या गायों के शरीर पर रहने वाले कई कीड़ों को देखा होगा जो उनके शरीर पर रहकर उनका खून चूसते हैं और जीवन व्यतीत करते हैं। पर क्या आप जानते हैं कि जानवरों की तरह ही हमारे शरीर पर कई जीव मौजूद हैं जो हमारे शरीर को अपना घर समझते हैं। यूं तो आपने सिर पर जुएं देखी होंगी जो सिर से खून चूसते हैं, पर आपको जानकर हैरानी होगी कि शरीर पर कई बेहद छोटे जीव रहते हैं जिन्हें नंगी आंखों से नहीं देखा जा सकता। हैरानी की बात यह है कि ये जीव आपके चेहरे पर भी रहते हैं। हालांकि डरने की ज़रूरत नहीं है, मगर ये सच है कि इस वक्त जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो आपके चेहरे पर हजारों माइक्रोस्कोप से दिखने वाले जीव घूम रहे होंगे। वॉक्स वेबसाइट की एक रिपोर्ट के अनुसार ये कीड़े मकड़ी और किलनी की प्रजाति के बताए जाते हैं। रिपोर्ट के अनुसार ये कीड़े सबसे ज़्यादा हमारे चेहरे पर होते हैं, मगर शरीर के बालों की जड़ों में ये हमारे पूरे शरीर में मौजूद होते हैं। वैज्ञानिकों का कहना है कि एक शख्स के शरीर पर लाखों कीड़े मौजूद हो सकते हैं। दिन के वक्त चेहरे के रोएं के जड़ों में ये कीड़े रहते हैं और प्राकृतिक रूप से निकलने वाले तेल पर फीड करते हैं जो हमारे ऑयल ग्लैंड से निकलता है। रात के वक्त ये जड़ों के बाहर आते हैं और चेहरे पर अपने मेट के साथ प्रजनन करते हैं। रिपोर्ट के अनुसार इन mites के बारे में साल 1842 को ही पता चल गया था, मगर डेमोडेक्स फॉलिक्यूलोरम और डेमोडेक्स ब्रेविस नाम के इन mites के बारे में अभी भी वैज्ञानिक ज़्यादा नहीं जानते हैं। वैज्ञानिकों का दावा है कि पूरे शरीर पर करोड़ों mites होते हैं, मगर इनके बारे में अभी पूरी जानकारी नहीं है। ये पलकों के पास, नाक के पास, आईब्रो और अन्य हेयर लाइन पर पाए जाते हैं, मगर ये पूरे शरीर में बालों की जड़ के पास कहीं भी हो सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक keep searching for knowledge and try to be a kind person.